है नमस्कार मैं अभी नौगों के मूंगरागर में हूं और पाने का directors बांत आंते ऑफ पानी को बहुत पहले थे से उड़ा को स्वाध आठको अपनेब्स आजए रखा और ऐसा पताते सोने और कामे के बतनर रखाओगा आप पैमरा लगाई यह सामने पर मूंगरा गड़ है और मूंगरा गड़ का अपना एक इतियास है यहाँ पर सद्यों पहले परमार बंस के लोग रहते थे और 1998 में इस गड़ पर आग लगई तब से यहाँ विस्तापन हो गया है लेकिन मूंगरा गड़ में जब आप अंदर जाएंगे तो कई इतियास यहाँ तब है वहाँ से एक टनल है जो सीधे यमना नदी में जाते हैं वहाँ से पानी भर करके लाचनी कि बंद हो गई है उसके नीचे एक दूसरी टनल है जो पत्ती सीडियों को लेकर के फिर सिधा आप यमना नदी में परवेश करेंगे तो इ जो दिवाल है उसकी जो यह सामने जो दिवाल दिखाए दे रहेकर यह खंडर है यह आउसेस हैं जो इहां पर कभी सल्तन रहे थी परमार्बंस को लोग यहाँ रहते थे दिक डे भी राज अज़े सोड़िये उसका मंदिर भी आज वहां पर खंडर में तबदिल है तो बड़ी किसी जमाने जब छोटे-छोटे टुकड़ों में लोग बंटे हुए थे तो छोटे-छोटी राजधानिया उनकी हुआ करती थी तो मुंग्रा गड़ भी एक राजधानी थी पंवार बं चल्स रोता है आज भी उसमें पानी न गड़ता है वह सेम रहता है तो मुंग्रा गड़ में पहुंचने के लिए किस तरह से जो इस द्रे से सामने दिखाए दे रहा है आप कहें से भी आने जा सकते हैं तीनों तरफ जो यमना नदी है और एकी तरफ से रास्ता था तो ऐसा ही टीले के अंदर से ही अंदर पानी जाने का पानी लेने का रास्ता था जब मुंग्रा के परमार बंसों ने भरा पानी साथ एक जिंदी मसली आई तो भार गोरखे आक्रमन करने लिए तयार थे उनके उपर जिंदी मसली फेंग दी तो गोरखों को लगा कि जब यहां बनस्पतिया है, सामने पर ये मोलू का पेड़ है, एकदम शकास और इधर टिमरू बहुत जादा है, टिमरू बहुती पुम्दा किसम की परजाती है यहाँ पर, इसकी जो आप डंडी देख रहे हैं बिलकुल स्वस्त है, और ये स्वस्त परकार का टिमरू यहाँ यमना नद किनारी ही मिलता है, अभी हम चल रहे हैं मुंगरगाओं के गड़ के रास्ते में, ये बड़ी औसद है, इसको लोग निकाल करके अपने चेरे पर लगाते हैं, ऐलो बिरा, तो ऐलो बिरा यहाँ नेचुरल ही है, ये ऐलो बिरा के पेड़ एक नहीं है, कही है, पूरा ऐलो बिरा का जंगल यहाँ पर हमारे सामने है, ये देखो, ये नेचुरल है ऐलो बिरा, किस ने लगाया नहीं, पूरा ऐलो बिरा रास्ते रास्ते में, तो जब चाओ तब आप ऐलो बिरा को ले सकते हैं, बहुत ही महतोपोन औसदी है ऐलो बिरा, जिसकी आज अंतराष्टे मा केट में बड़ी दिमांड है, मेरे सामने यमना नदी बह रही है, और सामने पे आप मुंगरा पुल देख रहे हैं, ये मुंगरा पुल यमना नदी पर है, मुंगरा गड़ के नीचे बनावा है, किसी जमाने में ये यमना नदी के पार वाले छेत्र को हिमाचल में मिलाने के तैयारी चल रहे थी, अपने आप में आईतिहासिक है इसका फिरा प्रफॉल के साइट रिजिएसन कर रही है अरे वाह आज तो धिरस परमार की बेटी अपेक्षा परमार है कौन सी क्लास में बेटा है फिप्त में अपेक्षा परमार दूर दर्सन देखती है और कहती की प्रेम पंचोल अंकल देखो वाँ सीड़े बना रहा है किसने बना है किसने बना है सुनीत नाटि तो यह दूर दर्सन देखती है तो चलो पेटे स्कूल में क्या क्या पढ़ाते है मुंगरा गाउं के परमार लोग भूता एडवांस है कौन सी स्कूल में पढ़ती सर शतिशी सुमंदिर में क्या बात है तो मेरे बिलोग जरूर देखना है है न ऐसे पानी के धारे जब आप पहाड में आएंगे तो जगों जगों मिलेंगे आपको पानी पीने के लिए स्वचंद रूप से पानी पीने के लिए मिलेगा पाउं दुलने के लिए हाथ दुल है कि बहता पानी है और कई बारे खराबी हो जाता है जैसे क्लॉड बरस्ट हो गया तो पानी अपनी अपना रास्ता बदल देता है दूसरी तरफ चला जाता है तो आप पहाड में आईए और पानी के जो जल्स होते है नेचुरल रिसोर्स है उसकी मज़ा लीजिए मुंगरा गड़ की कहानी बताइए जो बावन गड़ों में एक गड़ है इस कहानी के पीछे बहुत रहसे है क्योंकि उत्राखन हिमाले में छोटे-छोटे गड़ वाकर देते जिनकी अपनी एक सल्तन है ये छोटी-छोटी रियासत में अपने आपने भी रियासत है और इन र खियासतों की कहानी भी अलग-अलग है ऐसी कहानी को लेकर कि आपके सामने फिर मुखातिव रहूंगा आज कैमरा में ब्रगवीर के साथ प्रेम पट्रोगी नमस्कार